Hello everyone, I am doctor Ankita Chhabra. आज हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स। ये आपका प्लांट फिजियोलॉजी का आपका फर्स्ट चैप्टर है, है ना। हम एक नया यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं प्लांट फिजियोलॉजी आपका। तो देखो प्लांट फिजियोलॉजी में जैसे अभी तक आपने जो भी पढ़ा हुआ है कि प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन होता है, जैसे हमने मॉर्फोलॉजी या एनाटॉमी में आपने पढ़ा होगा, है ना, बहुत सारे हमारे पास टिश्यूज़ हैं जो वाटर का ट्रांसपोर्ट और फूड का ट्रांसपोर्ट, क्योंकि अगर प्लांट फूड बना रहा है तो उसका ट्रांसपोर्टेशन पूरी बॉडी में, उस उस पूरी प्लांट की बॉडी में भी होना ज़रूरी है, है ना। जैसे आपका वाटर है तो वाटर आपका सॉइल से लेकर पूरा ऊपर स्टेम्स तक, पूरी लीव्स तक पहुंचना ज़रूरी है, तभी तो लीव्स फोटोसिंथेसिस करेंगी। या अगर आप ये बोलोगे कि आपका जो रूट वाला पार्ट है अगर वो अच्छे से वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है तो वहाँ तक कैसे पानी पहुँचेगा। तो एक एक करके जो स्टेप वाइज एब्जॉर्प्शन होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता है वाटर का, ठीक, कहाँ से आ रहा है, मिनरल्स हैं, उनका कैसे ट्रांसपोर्ट होगा। क्योंकि क्या होगा, हम तो जैसे अगर हमको हमारे बॉडी में पानी चाहिए तो हम क्या करेंगे, हम तो पानी पी लेंगे ऐसे ही, लेकिन प्लांट तो ऐसे पानी नहीं पी सकता, तो वो क्या करेगा, वो एब्जॉर्ब करेगा। वहाँ पर जो उसकी जो सेल्स होंगी प्लांट की, वो एब्जॉर्प्शन करेंगी, है ना, एक एक करके। मतलब अगर आप ये देखोगे, जैसे आप इस पर देखो, यहाँ पर से ये वाला जो आपको सेक्शन यहाँ पे शो हो रहा है, फिर इधर है ये ये वाला लीफ वाला सेक्शन है, यहाँ पर एक एक जगह ये आपका सॉइल वाला पार्ट है, ठीक है, ये आपका सॉइल है, मिट्टी है, उस मिट्टी में सॉइल में पानी होगा, मिनरल्स होंगे, उसको ये रूट्स एब्जॉर्ब करेंगी और फिर वो उसको एब्जॉर्ब करके क्या करेगी, आगे ट्रांसपोर्ट करेगी। तो एक एक करके देखो, अगेंस्ट जब आप ग्रेविटी जाओगे तो आपको बहुत सारे ऐसे यहाँ पर प्रेशर्स लगेंगे कि आप अगेंस्ट ग्रेविटी जा रहे हो तो आप पानी को नीचे से ऊपर आप कैसे भेजोगे। जन-, जनरली हमको पता है पानी का कंसंट्रेशन कैसा होता है, हायर टू, मतलब मूवमेंट कैसा होता है, from higher concentration to lower concentration, ऊपर से नीचे आसानी से भेजा जा सकता है, बट नीचे से ऊपर तो नहीं भेजा जा सकता इसको। तो यही चीज़ हम इसमें देखेंगे। तो ट्रांसपोर्ट जो होता है फूड का, आपका जब फ्लोएम खाना बनाएगा, फूड बनाएगा, जो फूड को सॉरी ट्रांसपोर्ट करेगा, और जो आपका जाइलम है जो वाटर को ट्रांसपोर्ट करेगा, वो किस मैकेनिज्म से, किस तरीके से यहाँ पर होता है, ठीक है। सो वो हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं with introduction. In a flowering plant, the substances that would need to be transported are water, mineral nutrients, organic nutrients and plant growth regulators. Plant growth regulators आपके कौन से होते हैं? ऑक्सीन्स, आपके साइटोकाइनिन्स, जितने भी आपके प्लांट हार्मोन्स होते हैं उसको हम बोलते हैं प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, ठीक है। सो किसका किसका ट्रांसपोर्टेशन होना ज़रूरी है? वाटर का, मिनरल न्यूट्रिएंट्स का, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का और आपके प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स का। इन सब का आपका ट्रांसपोर्टेशन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Over small distances substances move by diffusion and by cytoplasmic streaming supplemented by active transport. होता क्या है, दो तरीके से ट्रांसपोर्टेशन होगा। देखो जैसे यहाँ पर यहाँ पर जब ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, अगर मैं बोलूँ कि सॉइल से लेकर सिर्फ रूट तक बस पानी को जाना है, ठीक है, मतलब सॉइल में वाटर है और आपकी जो रूट्स हैं वो आपके सॉइल में एम्बेडेड है, ठीक है, प्रेजेंट है, वहाँ पर पूरी फैली हुई होती है। वहाँ पर से अगर मैं बोलूँ सॉइल से वाटर का ट्रांसपोर्टेशन रूट्स में बहुत ईजी हो जाता है क्योंकि वो शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट होता है, कम डिस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन होता है। लेकिन अगर मैं वही चीज़ बोल दूँ कि मेरे को यहाँ से रूट्स से लेकर मेरे को लीव्स तक वाटर को पहुँचाना है, तो ये कैसा ट्रांसपोर्ट होगा, ये लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। सो जब हम शॉर्ट डिस्टेंस या लॉन्ग डिस्टेंस की बात करते हैं तो हमारे मैकेनिज्म्स अलग हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर ईजिली एक बार, अ, एब्जॉर्प्शन हो सकता है, रूट्स में ट्रांसपोर्टेशन वाटर का हो सकता है, लेकिन अगर मैं यहाँ से वहाँ पहुँचूँ तो अगेंस्ट ग्रेविटी मेरे को जाना है, प्लांट का सिस्टम कैसा है, कौन सी सेल वहाँ पर हेल्प करेगी, तो वो पूरा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में आ जाता है। तो यहाँ पर जो हम पॉइंट पढ़ रहे हैं कि over small distances substances move by diffusion, normal diffusion होता है, ठीक है। डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है कि वाटर को वहाँ से हायर कंसंट्रेशन से नॉर्मल मूवमेंट हो गया वाटर का इनटू लोअर कंसंट्रेशन। सॉइल में ज़्यादा था, सॉइल से मूव हो गया। जैसे कि, अ, जैसे एग्जाम्पल आप देखोगे अगर डिफ्यूजन का, तो गैसेस में भी डिफ्यूजन होता है। गैसेस में कैसे होता है डिफ्यूजन, सिंपल एक मीनिंग आपको समझा रही हूँ डिफ्यूजन का। आपने परफ्यूम लगाया, आप किसी एक रूम में किसी एक कोने में भी अगर खड़े होकर परफ्यूम लगाओगे तो वहाँ पर होगा क्या, वो जो परफ्यूम होगा वो आप स्प्रे जब करोगे तो वो पूरे रूम में अपने आप ही वो क्या होगा, फैल जाएगा, स्प्रेड हो जाएगा। कैसे? क्योंकि वो जो गैशियस पार्टिकल्स थे वो पूरे रूम में आपके स्प्रेड हो गए। वो डिफ्यूजन हुआ कि एक जगह से दूसरी जगह उन गैशियस पार्टिकल्स का मूवमेंट हुआ, उसको डिफ्यूजन होना बोलते हैं। तो वैसे ही शॉर्ट डिस्टेंस डिफ्यूजन होता है वाटर का from higher to lower concentration, ठीक है। और क्या है, by cytoplasmic streaming. Cytoplasmic streaming मतलब जो साइटोप्लाज्मिक आपका मटीरियल होता है वहां से भी उसका, आपका जो साइटोप्लाज्म होता है सेल का, वो कंटिन्यूसली मूवमेंट्स कर रहा होता है, तो उसके थ्रू भी कुछ ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है एक सेल से दूसरी सेल। क्योंकि, अ, जब, अ, आई थिंक आप पढ़े हुए हो एनाटॉमी, प्लांट एनाटॉमी में आपने प्लाज्मोडेस्मेटा के बारे में पढ़ा होगा। तो एक सेल से जब दूसरे सेल में, अ, का जो जंक्शन होता है, जो कनेक्शन होता है, उसको हम प्लाज्मोडेस्मेटा बोलते हैं। तो उस प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू अगर ये एक सेल है और ये मेरी दूसरी सेल है, तो यहाँ पर बीच में मेरे को ऐसा हर जगह, क्योंकि ऊपर भी ऐसी सेल्स हो सकती हैं, है ना, तो ये मेरे को प्लाज्मोडेस्मेटल कुछ कनेक्शंस मिलते हैं जिसके थ्रू एक सेल से दूसरे सेल में मटेरियल्स का ट्रांसपोर्ट इजीली हो जाएगा, एक्सचेंज हो जाएगा, ठीक है। सप्लीमेंटेड बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो कई जगह में हम ये देखेंगे कि अगर स्मॉल डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट भी हो रहा है तो कहीं ना कहीं वहाँ पर आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट भी रिस्पॉन्सिबल होगा। एक्टिव ट्रांसपोर्ट मतलब कई जगह ऐसा होगा कि आपको एनर्जी यूज़ करनी पड़ेगी, वो प्लांट वो पार्ट एनर्जी लेगा फूड को या आपके वाटर को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। सो ये होता है शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट की अगर बात करें, transport over longer distances proceeds through the vascular system, the xylem and the phloem and is called translocation. तो ट्रांसलोकेशन क्या है?
जब वेस्कुलर सिस्टम काम करेगा, यहाँ से यहाँ पानी देना था तो इजीली डिफ्यूजन करा दिया, लेकिन जब नीचे से ऊपर तक पहुंचाना है तो ये जो टिश्यूज में से जो पानी आपका जा रहा है आगे, वो है आपका जाइलम। तो जाइलम या फ्लोएम जब फूड या वाटर का ट्रांसपोर्टेशन करेगा, मतलब जिसमें आपका कॉम्प्लेक्स टिश्यू, परमानेंट टिश्यू, आपका वेस्कुलर सिस्टम इन्वॉल्व है, उस ट्रांसपोर्ट को आप बोलते हो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट। और वो जो ट्रांसपोर्ट करते हैं हम उनको बोलते हैं क्या, ट्रांसलोकेशन। ट्रांस मतलब डिफरेंट लोकेशन, तो आपको पता ही है पोजिशन एक जगह होती है, तो एक जगह से दूसरी जगह जब वेस्कुलर सिस्टम लेके जाएगा फूड या वाटर को, उसको आप बोलोगे ट्रांसलोकेशन। ये है ट्रांसलोकेशन। देखो, one way transport of water and minerals, two way transport of organic minerals, दोनों चीज़ें यहाँ पर हो रही है। वाटर और मिनरल का क्या होगा, वन वे ट्रांसपोर्ट होगा, क्योंकि जो आपका जाइलम होता है, जाइलम हमेशा नीचे से ऐसे ऊपर काम करेगा, नीचे से वाटर को एब्जॉर्ब करेगा रूट्स में से और वो ऊपर लेके जाएगा, याद रखोगे आप। तो ये जो है ये आपका जाइलम की वेसल्स हैं जो वाटर को लेकर जा रही है, तो जाइलम हमेशा वन वे ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक, वाटर और मिनरल्स का। लेकिन अगर मैं बात करूँ फ्लोएम की, तो फ्लोएम क्या करता है, फ्लोएम टू वे करता है, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे। एक्चुअली तो लीव्स में फूड बनेगा आपका, लीव्स में से जब फूड बनेगा तो वो ऊपर से नीचे भी आएगा और नीचे से ऊपर भी जाएगा। एक पूरा ट्रांसपोर्ट हम पढ़ेंगे आगे फ्लोएम ट्रांस, ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो फ्लोएम आपका क्या करेगा, टू वे ट्रांसपोर्ट, और जाइलम आपका क्या करेगा, वन वे ट्रांसपोर्ट। ये दोनों काम करते हैं ट्रांसलोकेशन में, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में। तो जो ट्रांसपोर्ट करने के जो, जो हमारा वाटर है, मिनरल्स हैं, जो भी जिसकी भी हम मटेरियल्स की, सब्सटेंसेस की जो भी हम बात कर रहे हैं, उनका ट्रांसपोर्टेशन हम कौन-कौन से तरीके से करा सकते हैं, क्या-क्या उसके लिए प्रोसेस है हमारे पास। So passage of materials into in into and out of the cells, मतलब in and out of the cell is carried out by a number of methods. और वो कौन-कौन से आपके मेथड्स हैं, पहला है आपका डिफ्यूजन, दूसरा आपका फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन और तीसरा है आपका active transport. Diffusion, facilitated diffusion और आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट। जैसे आप यहाँ पर देखो, तीनों यहाँ पर प्रोसेस है, तीनों प्रोसेस किसके थ्रू होगा। अब आपको एनाटॉमी पता है प्लांट की, आप पूरा ये सब पढ़ चुके हो। प्लांट एनाटॉमी में आपने क्या पढ़ा होगा कि जब भी, जो भी सेल्स होती हैं, जो भी प्लांट की सेल्स हैं, उसमें हमको सेल मेम्ब्रेन मिल रही है, ठीक है, और वो जो सेल मेम्ब्रेन है वो लिपिड बाई लेयर की बनी हुई है आपके पास, और उस लिपिड बाई लेयर में आपके पास बहुत सारे क्या हैं, कैरियर प्रोटीन्स हैं, पोटेशियम, सोडियम पोटेशियम कुछ पंप्स हैं, है ना, आयन चैनल्स होते हैं, पोरिन्स होते हैं, एक्वापोरिन्स होते हैं, बहुत सारी ऐसी हमारे पास मेम्ब्रेन में एम्बेडेड कुछ प्रोटीन्स होते हैं, इंटीग्रल एक्सट्रिंसिक प्रोटीन्स जो होते हैं, ये सब हम पढ़े हुए हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं हेल्प करेंगी डिफ्यूजन या फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन या एक्टिव ट्रांसपोर्ट करने में। डिफ्यूजन का सिंपल मीनिंग क्या होगा?
डिफ्यूजन का सिंपल मीनिंग ये होगा कि जब कुछ ऐसे मटेरियल्स हैं, कुछ आपके वाटर, कुछ आपके मिनरल्स हैं, जो नॉर्मली इस मेम्ब्रेन को क्रॉस करके, सेल मेम्ब्रेन है ये आपकी लिपिड बाईलेयर है ना, नॉर्मली अगर वो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके एक जगह से दूसरी जगह में इन या आउट वो जा सकते हैं, आप उसको बोलोगे डिफ्यूजन। मतलब विदाउट एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी, वहाँ पर कोई एनर्जी नहीं लग रही है, आ, कोई रुकावट नहीं है, नॉर्मली बस मॉलिक्यूल्स यहाँ से यहाँ मूव कर जा रहे हैं हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर, इसको आप बोलते हो डिफ्यूजन। दूसरा आपका क्या प्रोसेस होता है, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में आपके कुछ पोरिन्स काम करते हैं, एक्वापोरिन्स आपके पोरिन्स, प्रोटीन चैनल्स आपके काम करते हैं। वहां पर भी सेम वही होगा, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर ही, अ, मटेरियल्स का ट्रांसपोर्ट होगा। लेकिन यहाँ पर कुछ आपके आयन चैनल्स हैं, कुछ आपके पोरिन्स हैं, जैसे मैं बार बार ये वर्ड यूज़ कर रही हूँ पोरिन, एक्वापोरिन, क्योंकि ये सब काम करेंगे यहाँ पर, ठीक है। एक्वापोरिन मतलब वाटर चैनल्स होते हैं, क्योंकि आपको ये भी पता है कि लिपिड की जो बाई लेयर है तो वहाँ पर आपके पास एक हाइड्रोफिलिक आपका हेड है तो हाइड्रोफोबिक टेल भी है, है ना। दूसरी बात यह कि कुछ ऐसे बड़े मॉलिक्यूल्स भी होते हैं जो नॉर्मल डिफ्यूजन से नहीं जा पाएंगे। जैसे आप इनके साइज में देखो, ये वाले छोटे मॉलिक्यूल्स हैं तो ये थोड़े डिफरेंट साइज के मॉलिक्यूल्स हैं। इन मॉलिक्यूल्स को हम सिंपली डिफ्यूज नहीं कर सकते हैं, तो इनके लिए हमको एक चैनल, एक, एक प्रोटीन की, एक रास्ते की ज़रूरत पड़ेगी, कैरियर प्रोटीन की ज़रूरत पड़ेगी, और वो कैरियर प्रोटीन कोई सा भी हो सकता है। तो अगर कैरियर प्रोटीन आपका लग रहा है, कोई चैनल प्रोटीन आपका लग रहा है, तो आप उसको बोलोगे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। और ये दोनों प्रोसेस होता है आपका, आता है पैसिव ट्रांसपोर्ट के अंदर, क्योंकि पैसिव ट्रांसपोर्ट में कोई भी एनर्जी का एक्सपेंडिचर नहीं होता है, कोई एनर्जी आपको नहीं लगेगी। ये सिंपल मीनिंग है पैसिव ट्रांसपोर्ट का। तो इसमें हम दो प्रोसेस पढ़ेंगे, डिफ्यूजन और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। नेक्स्ट हम आते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट में। एक्टिव ट्रांसपोर्ट में आपके वो मॉलिक्यूल्स जाएंगे जहां पर आप अगेंस्ट the concentration जा रहे हो। मतलब क्या होगा, यहाँ पर देखो लोअर कंसंट्रेशन है, यहाँ पर आपका हायर कंसंट्रेशन है, उसके बावजूद हम मॉलिक्यूल्स को यहाँ से यहाँ ही ट्रांसपोर्ट करवा रहे हैं। तो जब आप अगेंस्ट the concentration जा रहे हो तो आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी वहाँ पर। और यहाँ पर फिर हमको एक एटीपी का मॉलिक्यूल लगेगा, और यहाँ पर भी हमको वही सेम कुछ पंप प्रोटीन लगेंगे, यहाँ पर पंप प्रोटीन लगेंगे, आप ध्यान रखोगे एक्टिव ट्रांसपोर्ट के लिए। जैसे एग्जाम्पल अगर एक है तो सोडियम पोटेशियम पंप सबसे अच्छा एग्जाम्पल, ठीक है। तो उसको आप बोलोगे एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट में एनर्जी लगेगी, पैसिव ट्रांसपोर्ट में एनर्जी नहीं लगेगी। इसमें दो आपके प्रोसेस आएंगे, डिफ्यूजन और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। ये एक ओवरव्यू था, अब एक एक करके और थोड़ा सा डिटेल में इन सबको देखते हैं, ठीक। आते हैं डिफ्यूजन में। डिफ्यूजन क्या है? Movement of a substance along the concentration gradient. जब आप बोल रहे हो कि अलोंग the concentration gradient, तो आप याद रखोगे इसका मतलब यही है कि आप हायर कंसंट्रेशन में से लोअर कंसंट्रेशन की ओर मूव कर रहे हो। जहां पर चीजें ज्यादा है वहां से कम की ओर जा रही है, तो उसको आप बोलोगे अलोंग the concentration gradient. जैसे आप यहाँ पर देखो, ये आपकी लिपिड की बाई लेयर है, ठीक। यहाँ पर एक्स्ट्रा सेलुलर जो फ्लूइड है, यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स है वो बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर कंसंट्रेशन कैसा, हाई कंसंट्रेशन, यहाँ पर कंसंट्रेशन लो कंसंट्रेशन है, तो यहाँ से यहाँ मूवमेंट का मॉलिक्यूल हो सकता है आराम से, या फिर ऐसा हो सकता है, जैसा भी मतलब जिस भी तरीके से मेम्ब्रेन की अरेंजमेंट है, तो आप उसको बोलोगे diffusion. No energy expenditure takes place, movement is passive and slow. Passive transport है, मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया, तो डिफ्यूजन होता है ये। अब डिफ्यूजन अगर हो रहा है तो डिफ्यूजन के, अ, किस चीज़ पे डिपेंड करता है? डिफ्यूजन डिपेंड करता है बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स में, मतलब डिफ्यूजन रेट आपका क्या होना चाहिए। जैसे हमने सिंपली बोला कि along the concentration gradient molecules move करेंगे, बट उसके पीछे भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो डिपेंड करते हैं, जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे पहला क्या है आपका साइज ऑफ पार्टिकल, कौन से साइज के पार्टिकल्स का डिफ्यूजन हो सकता है। नहीं, अगर जैसे मैंने आपको बताया फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के लिए, अगर थोड़े भी मॉलिक्यूल्स बड़े साइज के हैं तो फिर वो डिफ्यूजन सिंपल डिफ्यूजन से नहीं जा पाएँगे, तो उसके लिए हमको फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। So size of particles, smaller the particle more is the diffusion rate. जितने छोटे पार्टिकल्स होंगे इतनी जल्दी वो इतना स्पीड से उनका डिफ्यूजन हो पाएगा। सेकंड क्या है, gradient of concentration, diffusion is along the gradient, मतलब higher to lower concentration. Permeability membrane separating them, hydrophobic molecules show greater permeability. यहाँ पर हमको पता है कि जो आपकी लिपिड बाई लेयर होती है इसमें आपके पास हाइड्रोफिलिक, अ, हेड होता है और हाइड्रोफोबिक आपका टेल होता है। तो हाइड्रोफोबिक टेल जो है, कई बार ऐसा होता है कि वो हाइड्रोफोबिक जो टेल है वो कई ऐसे मॉलिक्यूल्स को पास नहीं होने देता, लेकिन अगर कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जिनको वो पास होने दे रहा है, परमिएबल, परमिएबल है वो उनके लिए, तो फिर क्या होगा, डिफ्यूजन रेट तो ज़्यादा होना ही है, तो ग्रेटर परमिएबिलिटी अगर हमको मिलेगी तो डिफ्यूजन भी उतने अच्छे से हो पाएगा। Next, temperature, high temperature favours more diffusion, ठीक, and pressure, high pressure favours more diffusion. तो ये कुछ ऐसे, अ, फैक्टर्स हैं जो डिफ्यूजन रेट को इंक्रीज करते हैं, उसको डिफ्यूजन कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Size of particle, concentration gradient, permeability of membrane, temperature and pressure. Next, अब आते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में। देखो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन का क्या मतलब होगा, diffusion of hydrophilic substances along the concentration gradient through fixed membrane transport protein, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, पोरिन्स बोल रहे हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं आपके पास एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड में, तो आपके ये जो मॉलिक्यूल्स हैं इनका ट्रांसपोर्टेशन होना है इधर से, ये वाले मॉलिक्यूल्स इधर से नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि ये वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं हो सकता है वो हाइड्रोफोबिक टेल उनको जाने ना दे। तो इसके लिए अब क्या लगेगा हमको, कुछ ऐसे देखो चैनल प्रोटीन्स, आप ये चैनल प्रोटीन है, ये आपका कैरियर प्रोटीन है, ये आपका कैरियर प्रोटीन। तो ये क्या करता है, जैसे यहाँ पर मॉलिक्यूल आकर बैठा ये ऐसा फ्लिप मार देता है, पोरिन्स फ्लिप हो जाते हैं, इसको आप चैनल प्रोटीन बोलते हैं। तो कई बार उनके बीच से ऐसा ओपन गेट भी ओपन होगा, जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो ये गेट ओपन हो रहा है, है ना। कई बार ऐसा होता है कि ये फ्लिप मार देते हैं, मतलब यहाँ पर से इन्होंने ऐसे मॉलिक्यूल को अपने में अटैच किया और ये जैसे फ्लिप किया तो ये मॉलिक्यूल इधर आ गया, तो इसको भी बोलते हैं हम फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। तो इसके लिए कुछ ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स होते हैं जिनको हम पोरिन्स बोलते हैं, चैनल प्रोटीन, कैरियर प्रोटीन्स, ये सब रिस्पॉन्सिबल होते हैं फॉर ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। It is without involving energy expenditure and it is very specific. Specific क्यों? क्योंकि कुछ ही मॉलिक्यूल्स हैं जिनका सिंपल डिफ्यूजन नहीं हो पाया, वो इस प्रोसेस के थ्रू आगे बढ़ते हैं, उनका ट्रांसपोर्टेशन यहाँ से होगा। नेक्स्ट, पोरिन्स क्या होते हैं? So these are proteins that form huge pores in the outer membranes of the plastids, mitochondria and some bacteria, allowing molecules up to the size of small proteins to pass through. तो ऐसे कुछ ये प्रोटीन मॉलिक्यूल्स ही हैं। आप जैसे यहाँ पर देखो, ये आपका आउटर मेम्ब्रेन है, तो यहाँ पर ऐसे कुछ पोरिन्स है, वो नॉर्मल साइज के प्रोटीन्स है जो नॉर्मली सिंपल डिफ्यूजन से नहीं जा पा रहे थे। तो आपको कहाँ कहाँ मिलेगा? Pores in the outer membranes of mitochondria, plastid और कुछ बैक्टीरियाज में, जो अलाउ करेंगे मटेरियल्स को, मॉलिक्यूल्स को to pass through them, out से, आउटसाइड से इनसाइड आने में वो हेल्प करेंगे। सो these are porins, ठीक है। तो porins are basically protein molecules. Aquaporins, aquaporin में हम, अ, बार-बार नाम पढ़ रहे थे, तो मेम्ब्रेन पोरिन्स होते हैं for passive transport of water soluble substances. तो यहाँ पर ये पैसिव ट्रांसपोर्ट कराएँगे वाटर सॉल्यूबल सब्सटेंसेस का। ये देखो, ये ऐसे एक्वापोरिन्स होते हैं। एक्वापोरिन्स, एक्वा मतलब वाटर है ना, तो वाटर के जो चैनल्स हैं, वाटर के जो प्रोटीन चैनल्स हैं, आप उसको एक्वापोरिन्स बोल रहे हो। और वो क्योंकि वाटर के चैनल्स की क्यों ज़रूरत पड़ेगी, हाइड्रोफोबिक जो टेल है नहीं जाने देगा ना वहाँ से, तो इसलिए आपको इस वाटर चैनल की ज़रूरत पड़ेगी। तो वहाँ से आप मॉलिक्यूल्स को पास कराओगे जो बड़े साइज़ के मॉलिक्यूल्स होंगे, ठीक। तो ये होता है आपका फैसिलिटेटेड और डिफ-, अ, सिंपल डिफ्यूजन। अब आते हैं और टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में। हमारे पास तीन टाइप ऑफ और ट्रांसपोर्ट होते हैं, ठीक है, यूनिपोर्ट, सिम्पोर्ट और एंटीपोर्ट। मतलब क्या है, देखो ये डिपेंड करते हैं, ये जो प्रोसेस है ये आपका डिपेंड करता है, ये जो टाइप्स हैं वो ऐसा है कि, अ, जो ट्रांसपोर्ट हो रहा है वो वन वे ट्रांसपोर्ट हो रहा है या टू वे ट्रांसपोर्ट हो रहा है, किस तरीके से मटेरियल्स का, मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो उस बेसिस पे हम इसको पढ़ते हैं, ठीक है। सो जो मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट होता है वो एक तो पहला यूनिपोर्ट तरीके से होता है, ठीक, यूनिपोर्ट या तो फिर को ट्रांसपोर्ट। को ट्रांसपोर्ट में हम पढ़ते हैं सिम्पोर्ट और एंटीपोर्ट के बारे में। अब एक एक करके ये देखते हैं कि यूनिपोर्ट क्या होता है। आप एक बार यहाँ पर डायग्राम में ध्यान से देखो, यूनिपोर्ट में एक मॉलिक्यूल एट अ टाइम एक साइड जा रहा है, यूनी मतलब एक ही वन वे ट्रांसपोर्ट हो रहा है। सिम्पोर्ट, सिम मतलब सेम होता है, तो सिम्पोर्ट में क्या हो रहा है, दो मॉलिक्यूल्स हैं, देखो सेम मॉलिक्यूल्स इधर ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, मतलब इधर एक तरीके से वन वे ही है, लेकिन वो ट्रांसपोर्ट तो कर दे रहा है एट अ टाइम, ठीक है। और एंटीपोर्ट में क्या हो रहा है, एंटी मतलब ऑपोजिट होता है, तो एंटी मतलब एक मॉलिक्यूल अगर इधर से इधर आ रहा है तो उसी टाइम पे यहाँ से यहाँ भी जा रहा है। तो ये तीनों ट्रांसपोर्ट होते हैं आपका यूनिपोर्ट, सिम्पोर्ट और एंटीपोर्ट। देखते हैं एक एक करके और इनके बारे में।
Uniport, when a molecule moves across a membrane independent of other molecule, this process is called uniport. जब वो किसी भी तरीके से, मतलब वो एक साइड से दूसरे साइड वो आराम से जा रहा है, वहाँ पर कोई रुकावट नहीं है उसके पास। ये देखो यहाँ से मॉलिक्यूल निकला और वो सीधा वहाँ चला गया, और जो मेम्ब्रेन है वो उसके लिए परमिएबल है, जो प्रोटीन चैनल्स हैं जो भी है सब उसको अलाउ कर रहे हैं वहाँ से जाने में, तो इसको आप बोलते हो यूनिपोर्ट ट्रांसपोर्ट। सेकेंड, सिम्पोर्ट में क्या होगा? The method of co transport, both molecules cross the membrane in the same direction at the same time, same direction में और सेम टाइम पे। जैसे आप यहाँ पर देखो इन मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट वहाँ से इधर हो रहा है, तो देखो यहाँ पर आपके दो मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं एट अ टाइम, साइमल्टेनियसली वो मूव कर रहे हैं, सेम टाइम पे मूव कर रहे हैं और सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो आप इसको बोलोगे सिम्पोर्ट। ठीक, और फिर आते हैं हम किसमें, एंटीपोर्ट में। एंटीपोर्ट में क्या हो जाएगा, it is a method of co transport, both molecules move in opposite direction. एक मॉलिक्यूल अगर यहाँ से अंदर से बाहर जा रहा है तो दूसरा बाहर से अंदर आ रहा है, ये भी एट अ टाइम होगा, इसको आप बोलते हो एंटीपोर्ट। तो ये तीनों ट्रांसपोर्ट के जो प्रोसेस है आपको याद रखना है, यूनिपोर्ट, सिम्पोर्ट और एंटीपोर्ट। ठीक, आगे बढ़ते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो हमने तीन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट देखे, सिंपल डिफ्यूजन, ठीक है, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन और एक्टिव ट्रांसपोर्ट। सिंपल डिफ्यूजन और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन जो हमने पढ़ा, जो कि एक पैसिव ट्रांसपोर्ट के टाइप्स ही हैं, उनमें हमको एनर्जी नहीं लग रही है। वहाँ पर जो कंसंट जो ट्रांसपोर्ट हो रहा है from higher to lower concentration, मतलब अलॉन्ग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट वो हो रहा है, ठीक है। बट यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वो ऑपोजिट होगा। सो एक्टिव ट्रांसपोर्ट क्या होता है, it is uphill transport, uphill transport that is against the concentration gradient. और वो जो दोनों होते हैं वो क्या होते हैं, वो डाउन हिल कंसंट्रेशन होते हैं, डाउन हिल ट्रांसपोर्ट होता है वो। डाउन हिल मतलब higher to lower, up hill मतलब लोअर से higher up against the concentration gradient आप जा रहे होते हो। तो यहाँ पर आप देखो ये जो सोडियम पोटेशियम ये पंप है आपका, ये वाला सोडियम पोटेशियम पंप क्या कर रहा है, वहाँ पर पोटेशियम के मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं, यहाँ पे सोडियम के मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं, वो उसको ट्रांसपोर्ट कर रहा है। देखो यहाँ से अंदर से बाहर सोडियम जाएगा, बाहर से अंदर इधर पोटेशियम आएगा, लेकिन वो लोग अलॉन्ग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जा रहे हैं, तो यहाँ पर एक एटीपी आपको लगेगी। हर समय एक एटीपी मॉलिक्यूल यहाँ पर लगेगा और फिर जाकर ये जो चैनल प्रोटीन है, जो पंप प्रोटीन है, ये काम करेगा। आप ध्यान रखोगे पंप प्रोटीन्स एक्टिव ट्रांसपोर्ट में काम करते हैं, porins and aquaporins work in facilitated या फिर फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, आपका passive transport. It utilizes ATP energy and movable carrier proteins are called pumps. तो ये मूवेबल कैरियर प्रोटीन्स है, these are called pumps. It is faster than passive transport and it is very specific. तो ये डिफरेंस होता है एक्टिव और पैसिव ट्रांसपोर्ट में, ठीक है। तो ये नॉर्मल नॉर्मल हुआ आपका एक तरीके से ट्रांसपोर्ट के टाइप्स। अब देखते हैं आगे और एक और भी कुछ हमारे पास प्रोसेस होते हैं। जैसे मान लो ये तो हमने नॉर्मल मॉलिक्यूल्स के लिए बताया। अब अगर मान लो हमारे पास एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन आ जाए, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या होती है? मतलब वो मेम्ब्रेन जो क्या करेगी, बहुत सेलेक्टिव चीज़ों को सेलेक्ट करके सेल के अंदर से बाहर या बाहर से अंदर वो उसको भेजेगी, तब क्या होगा। दूसरी बात, अगर हमारे पास कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स आ जाएं, वाटर के मॉलिक्यूल्स जो क्या कर रहे हैं, हाइड्रोफोबिक टेल से तो पास नहीं होंगे, तो उनका क्या होगा? तो उनके लिए हम क्या पढ़ते हैं, ऑस्मोसिस पढ़ते हैं। तो ऑस्मोसिस भी एक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट ही है, अदर देन ये आपका डिफ्यूजन और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन और एक्टिव ट्रांसपोर्ट। ऑस्मोसिस किसके लिए होता है? स्पेशल है through a semi type of diffusion, ठीक है, टाइप ऑफ डिफ्यूजन ही है लेकिन थोड़ा सा अलग तरीके से होता है। ऑफ वाटर, यहाँ पे पर्टिकुलरली वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है, that occurs through a semi permeable membrane. और सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो आपकी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन ही होती है ना। तो सेल मेम्ब्रेन अगर सेलेक्टिव चीज़ों को भेजेगी, अगर मान लो वाटर के मॉलिक्यूल्स भी जो वाटर में डिजॉल्व मॉलिक्यूल्स है उनका भी अगर ट्रांसपोर्टेशन वो, अ, एक तरीके से अगर सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू नहीं होगा तो फिर वो किसके थ्रू होगा, वो ऑस्मोसिस के थ्रू होगा, ठीक है। सो ऑस्मोसिस क्या होता है, water will move from its region of higher chemical potential, मतलब वही आपका हायर कंसंट्रेशन, ठीक, to its region of lower chemical potential until equilibrium is reached. तब तक के लिए ट्रांसपोर्टेशन होता रहेगा हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर, जब तक कि एक इक्विलिब्रियम स्टेज ना आ जाए। इक्विलिब्रियम मतलब दोनों तरफ बैलेंस ना हो जाए मॉलिक्यूल्स, ठीक है। At equilibrium the two chambers should have the same water potential, मतलब दोनों के पास सेम आपके पास वाटर मॉलिक्यूल्स होने चाहिए, ठीक है। तो ये होता है आपका ऑस्मोसिस। जैसे अगर मान लो ये आपकी कोई ऐसी सेल है, यहाँ पर आपके पास बीच में क्या है, ये आपका है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। हम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को शॉर्ट में एसपीएम लिखते हैं, ठीक। आपके पास यहाँ पर बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं, मान लो ये सब आपके वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, और यहाँ पर भी कुछ ऐसे आपके वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं लेकिन कम हैं। इसके साथ आपके पास और कुछ है यहाँ पर, मान लो ऐसा कुछ सॉल्यूट वगैरह है, कुछ इसमें डिसॉल्व है, यहाँ पर भी है, तो क्या होगा, यहाँ पर अगर वाटर कम है तो यहाँ पर सॉल्यूट ज़्यादा होगा, ये आपका हो गया सॉल्यूट, और वाटर आपका क्या होता है, सॉल्वेंट होता है। तो अब अगर हम देखें कि सॉल्यूट या सॉल्वेंट का जो कंसंट्रेशन किधर ज़्यादा है, इस तरफ में, मान लो ये आपका ए साइड है और ये आपका बी साइड है और बीच में आपका सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है। ए साइड में वाटर मॉलिक्यूल्स ज़्यादा है, बी साइड में कम है, ए साइड में सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स कम है और इधर ज़्यादा है। ये अपने को क्लियर हो गया होगा।
अब ट्रांसपोर्ट कैसे होगा वाटर मॉलिक्यूल्स का? तो वाटर मॉलिक्यूल जब ऑस्मोसिस करेगा, जब भी ऑस्मोसिस का प्रोसेस होगा तो वो होगा from higher concentration to lower concentration, लेकिन किसका? वाटर का। तो वाटर का कंसंट्रेशन इधर ज़्यादा है तो यहाँ से इनका मूवमेंट होगा। सो वाटर का मूवमेंट किधर से होगा? ए से बी की तरफ में होगा। आ, किसके थ्रू होगा? थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। इसको आप बोलते हो ऑस्मोसिस। और ये कब तक होता रहेगा? ये तब तक होगा जब तक इन दोनों में बराबर वाटर मॉलिक्यूल्स ना आ जाए, तब तक यहाँ पर एक इक्विलिब्रियम स्टेज ना आ जाए, तब तक वो वहाँ पर क्या होगा? ट्रांसपोर्टेशन होता जाएगा। इसको आप बोलते हो ऑस्मोसिस। इसी के बेसिस पे हम पढ़ते हैं कुछ टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन कि अगर ट्रांसपोर्ट हो रहा है वाटर मॉलिक्यूल्स का, अगर मान लो वाटर जो है वो सेल से बाहर निकल रहा है या वो सेल के अंदर जा रहा होता है, तो वो किस टाइप के सॉल्यूशंस होने चाहिए जिसके थ्रू वहाँ पर ऑस्मोसिस पॉसिबल होगा। तो वो जो टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन है आपके तीन होते हैं, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक। ये नाम आपने सुने हुए हैं पहले भी, है ना। तो देखो जैसे यहाँ पर ये कंसंट्रेट है और यहाँ पर आपका प्योर वाटर है। प्योर वाटर है मतलब प्योर सॉल्वेंट है। तो प्योर सॉल्वेंट का मूवमेंट जो फ्लो होगा, अगर आप देखोगे तो इधर से इधर ही होना चाहिए। क्यों ऐसा होना चाहिए? इसलिए क्योंकि यहाँ पर आपके पास वाटर का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है और अगर यहाँ पर कंसंट्रेट है इसका मतलब इस साइड पे सॉल्यूट भी है, तो मतलब अगर सॉल्यूट है तो सॉल्वेंट कम होगा, है ना। और बीच में आपको क्या मिल रहा है? देखो बीच में आपका सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होगा, तो फ्लो किधर से किधर होगा? प्योर वाटर से इधर की तरफ में होगा, ठीक। लेकिन ये किस चीज़ पे डिपेंड करेगा? ये टाइप ऑफ सॉल्यूशन पे भी डिपेंड करेगा कि दोनों तरफ में आइसोटोनिक है या हाइपोटोनिक है। मतलब जैसे अगर मैं इधर बोलूँ अब मेरे पास यहाँ पर सॉल्यूट ज़्यादा है और यहाँ पर मेरे पास सॉल्यूट बिल्कुल भी नहीं है, तब उसका क्या होगा? तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, आपका ट्रांसपोर्टेशन इधर से इधर की ओर होगा, प्योर वाटर से होगा आपका कंसंट्रेट की तरफ। डिपेंड करेगा किसके ऊपर, वही सेम चीज़ की कहाँ पर अगर सेल के अंदर में सॉल्यूट ज़्यादा है या सॉल्वेंट ज़्यादा है, तो जिस भी तरीके से जो भी चीज़ ज़्यादा है फिर वहाँ से वाटर का मूवमेंट होगा, ठीक है। सो देखते हैं, चलो आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या होगा? The two solutions with the same concentration are named as isotonic solutions. Iso का मतलब क्या होता है? आइसो का मतलब होता है सेम। तो जहां पर अगर मान लो कि आ, दो साइड में आपके पास, जैसे यहाँ पर आप देखो ये सेल का आपका बाहर का पार्ट है, ये वाला, ये आउटसाइड वाला पार्ट है, ये आपके सेल का अंदर वाला पार्ट है, इनसाइड वाला पार्ट है। यहाँ पे क्या होगा, अगर सेल के बाहर और सेल के बाहर अंदर दोनों तरफ वाटर का कंसंट्रेशन अगर बराबर है, दोनों तरफ वाटर अगर सेम कंसंट्रेशन में है, तो इसका मतलब क्या होगा, वो जो सॉल्यूशन है वो कैसा, आइसोटोनिक सॉल्यूशन है, मतलब दोनों तरफ सेम कंसंट्रेशन है, ठीक है। So in such solution the cell is in a flaccid state and will allow movement of water in both the directions. Flaccid होगी मतलब एक तरीके से देखो ये सेल कैसी होगी, ये सेल क्या करेगी, अंदर और बाहर दोनों तरफ सेम आपके वाटर के मूवमेंट को वो अलाउ करेगी, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, सेल फ्लैसिड, फ्लैसिड का मतलब होगा न ज़्यादा टर्गर, मतलब एक तरीके से जैसे सेल के अंदर मान लो कोई पानी बहुत ज़्यादा है तो सेल का जो सेल मेम्ब्रेन होगा, जो सेल वॉल होगा, वो एकदम सा टाइट होगा, मतलब वहाँ पर पानी जाने की जगह नहीं है, है ना। लेकिन अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो सेल आपकी थोड़ी सी श्रिंक्ड स्टेट में है, और श्रिंक्ड स्टेट में होने के कारण क्या है, क्योंकि अंदर में और बाहर में पानी उतना ही है, तो अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से पानी का डायरेक्शन, पानी का जो मूवमेंट है वो किसी भी डायरेक्शन में हो जाएगा। सेल पूरी तरह से टर्जिड भी नहीं होगी, टर्जिड मतलब पूरी तरीके से फूलेगी भी नहीं, और सेल पूरी तरह से प्लाज्मोलाइज्ड भी नहीं होगी। प्लाज्मोलाइज्ड का मतलब होता है और श्रिंक हो जाना, तो दोनों नहीं होगा, ना ही वो टर्जिड बनेगी ना ही वो प्लाज्मोलाइज्ड बनेगी, वो बीच के स्टेज में रहेगी, और उसको हम बोलते हैं फ्लैसिड स्टेज, जहाँ पर क्या होगा कि आपका दोनों तरफ से पानी जो है अंदर और बाहर जा सकता है। तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन में सेल के अंदर और सेल के बाहर दोनों जगह सेम पानी का कंसंट्रेशन रहेगा। हाइपोटोनिक, हाइपो मतलब कम होगा, अब कम अगर कंसंट्रेशन है तो कहाँ पर है? So a solution having low osmotic concentration as compare to another solution is known as hypotonic solution. Water moves into the cell. Water moves into the cell का मतलब क्या हो रहा है कि आपके पास में लो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है, इसका मतलब क्या है, जो ये इनसाइड यहाँ पर आपका जो, अ, वाटर है वो कैसा है, कम है, और अगर मैं इधर की बात करूँ तो यहाँ पर वाटर कैसा है, ज़्यादा है। तो वाटर का कंसंट्रेशन कहाँ ज़्यादा है, बाहर की तरफ ज़्यादा है, अंदर की तरफ कम है। इसका मतलब क्या होगा, वाटर का मूवमेंट आराम से इस तरफ डायरेक्शन में होगा, मतलब बाहर से अंदर की तरफ होगा, तो water moves into the cell. तो अगर आप हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बता रहे हो, तो अगर आप सेल के रेफरेंस में बात कर रहे हो कि अगर सेल के अंदर का सॉल्यूशन कैसा है, तो वहाँ पर क्या है, वाटर का कंसंट्रेशन कम है और सॉल्यूट का कंसंट्रेशन वहाँ पर ज़्यादा है, इसीलिए बाहर से अंदर की तरफ वाटर का मूवमेंट हो रहा है। ये होता है hypotonic solution. In such solution the cell is in a turgid या normal state and will allow movement of water inside the cell. जैसे अभी हमने देखा आइसोटोनिक में, आइसोटोनिक में सेल दोनों, अ, अ, फ्लैसिड थी। फ्लैसिड का मतलब ना ही वो बहुत ज़्यादा फूली हुई थी और ना ही वो बहुत ज़्यादा श्रिंक्ड थी। यहाँ पर क्या होगा, जब बाहर से अंदर की तरफ पानी जाएगा तो कंटिन्यूसली वो सेल फूल जाएगी ना। जैसे कि आप देखे होगे कि आपका, अ, जो चना होता है, है ना, ग्राम्स जिसको हम बोलते हैं, तो अगर आप चना को जो वाइट जो चिक पी होता है आपका, वो छोटे-छोटे होते हैं, फिर आप जब उसको पानी में डालते हो, है ना, पानी में जब आप उसको बग-, बनाने से पहले आप उसको भिगा के रखते हो तो वो क्या होता है, वो फूल जाता है। फूलता क्यों है? क्योंकि वो सेल के अंदर में पानी गया है, वहाँ पर पानी कम था, वो सेल क्या हो गई, फूली। वहाँ पर ऊपर, अ, का जो आपका उसका छिलका जो एक होता है, लेयर जो होती है, वो भी बाहर आ जाती है और जो उसका साइज़ है वो बढ़ जाता है। मतलब क्या हुआ, वो सेल आपकी टर्जिड हो गई है क्योंकि उसमें पानी बाहर से अंदर की तरफ गया है, इसीलिए। तो उसमें क्या है, वो वाली सेल के अंदर में क्या था, सॉल्यूशन हाइपोटोनिक था। और वही चीज़ अगर अपन अब हाइपरटोनिक के लिए बोलेंगे तो क्या हो जाएगा, A solution having high osmotic concentration as compare to another solution is termed as hypertonic solution. तो इस कंडीशन में क्या है, सेल के अंदर पानी ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पर आपके पास पानी अंदर की साइड में क्या है, बहुत ज़्यादा है, और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर बाहर की तरफ पानी का कंसंट्रेशन कम है। तो इसका मतलब क्या होगा, ज़्यादा से कम में तो पानी का ट्रांसपोर्ट होता है, हायर टू लोअर कंसंट्रेशन होता है, तो वाटर में कैसे मूव करेगा, बाहर से अंदर की तरफ मूव करेगा इन अ हाइपरटोनिक सेल। तो in such solution the cell is in a plasmolysed state and will allow movement of water out of the cell. तो वाटर क्या करेगी, वाटर जो मूवमेंट होगा वो बाहर की तरफ होगा। इसी से रिलेटेड आपको एक चीज़ और बोलूँ, जब पानी बाहर की तरफ जाएगा आप उसको क्या बोलते हो, आप इसको बोलते हो एक्सोऑस्मोसिस। तो मतलब अगर हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है तो वहां पर एक्सोऑस्मोसिस होगा, अगर हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है और जब वाटर अगर अंदर की तरफ आ रहा है आप उसको बोलोगे एंडोऑस्मोसिस। ये आप ध्यान रखोगे। तो एंडोऑस्मोसिस और एक्सोऑस्मोसिस क्या होता है, अगर हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है तो जब वाटर का कंसंट्रेशन, वाटर जब मूव कर रहा है inside the cell, towards inside the cell, तो उस समय में आप उसको बोलोगे एंडोऑस्मोसिस हो रहा है, और अगर वो बाहर की तरफ आ रहा है, सेल से बाहर निकल रहा है पानी, तो आप उसको बोलोगे एक्सोऑस्मोसिस। ठीक, ये होते हैं आपके टाइप्स ऑफ सोल्यूशन। ठीक है, अब हमने बात की, देखो तीन हमारे पास सेल का स्टेट होता है, एक होती है नॉर्मल सेल, एक होती है आपकी टर्जिड, टर्जिड मतलब फूली हुई जिसमें पानी अंदर में ज़्यादा है, ठीक है, वहाँ पर एंडोऑस्मोसिस हुआ है। फ्लैसिड होती है, फ्लैसिड का मतलब आपका नॉर्मल एक, एक सिकड़ू ही है, एक, एक श्रिंक्ड सेल होती है जिसमें आइसोटोनिक सॉल्यूशन में वो पड़ी हुई है, ठीक है। अ, और क्या बोलेंगे, प्लाज्मोलाइज्ड अगर बोलेंगे तो प्लाज्मोलाइज्ड मतलब कहाँ पर है, हाइपरटोनिक में है, क्योंकि सेल के बाहर से, सेल के अंदर से जो पानी वो बाहर जा रहा है, मतलब वहाँ पर एक्सोऑस्मोसिस हो रहा है, इसीलिए ये तीनों होता है। अब अगर मानो कि सेल के अंदर से पानी जब बाहर निकल रहा है, एक्सोऑस्मोसिस हो रहा है, और अगर वो बहुत ज़्यादा हो जाए तो तब क्या होगा, तो वो सेल और ज़्यादा प्लाज्मोलाइज्ड हो जाएगी, उसको हम बोलते हैं प्लाज्मोलिसिस होना। मतलब उस समय जब एक्सेसिव जब प्लाज्मोलिसिस हो जाएगा, प्लाज्मोलाइज्ड हो जाएगी वो सेल, तब वो सेल डेड हो जाएगी, ठीक है। सो प्लाज्मोलिसिस क्या होता है, shrinkage of the protoplast of a cell from its cell wall under the influence of hypertonic solution is called plasmolysis. अगर वो सेल हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में कंटिन्यूअसली पड़ी हुई है, ठीक है, जैसे अब आप यहाँ पर देखो, ये वाली जो आपकी सेल है ये आपकी नॉर्मल सेल है, नॉर्मल सेल है तो इसके पास में नॉर्मल सेल वॉल है, कुछ अभी यहाँ पर है नहीं दिक्कत।
अब अगर मैं क्या करूं, अगर मैं यहाँ पर बाहर की तरफ में, ठीक, मेरे पास एक सॉल्यूशन है, मैंने उसमें डाला, लेकिन यहाँ पर मेरे पास हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, मतलब क्या है, यहाँ पर सेल के अंदर में मेरे पास वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है। तो अगर यहाँ से वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है मतलब एक्सोस्मोसिस होगा। एक्सोस्मोसिस जैसे जैसे होता जाएगा तो क्या हो रहा है, देखो जो सेल वॉल है वो श्रिंक होते जा रही है, वो कॉन्ट्रैक्ट होते जा रही है, और जितना ज़्यादा वो कॉन्ट्रैक्शन करती जाएगी तो एक टाइम ऐसा आएगा कि सेल का जो सेल वॉल है वो बहुत ज़्यादा श्रिंक हो जाता है, ठीक है। और उस टाइम पे आप उस सेल को क्या बोलोगे, प्लाज्मोलाइज्ड सेल। तो अगर हम किसी सेल को कंटिन्यूसली हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में डाल के रखते हैं तो वो कैसे हो जाएगी, वो प्लाज्मोलाइज्ड सेल हो जाएगी, ठीक है। और इसके बाद भी अगर ऐसे स्टेज में जाने के बाद भी अगर हम उसको वहीं पर रखे हुए हैं तो फिर वो सेल कैसे हो जाएगी, फिर वो डेथ हो जाएगी उसकी, मतलब उसके बाद उसका प्रोटोप्लास्ट नहीं बचेगा, फिर वो डेड होने लग जाएगी। तो वो होती है आपकी प्लाज्मोलाइज्ड सेल या प्लाज्मोलिसिस, कि जब आप कंटिन्यूसली उसको हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रखते हो तो श्रिंक होते जाता है प्रोटोप्लास्ट। लेकिन हम इसको डीप्लाज्मोलिसिस भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, अगर हम इस सेल को, जैसे इस स्टेज पे है, अगर हम इसको हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में डाल दें अभी, तो क्या हो जाएगा, वापस इसमें सेल के अंदर पानी आने लग जाएगा, और जैसे सेल के अंदर मतलब एंडोऑस्मोसिस होने लगेगा और फिर वो वापस से टर्जिड हो जाएगी। तो अगर हम, हम प्लाज्मोलाइज्ड सेल को एक स्टेट तक, एक, आ, लिमिट तक हम क्या कर सकते हैं, हम उसका डीप्लाज्मोलिसिस कर सकते हैं, ताकि क्या हो, अगर हम उसको हाइपोटोनिक में डालेंगे तो वो वापस से टर्जिड हो जाएगी, तो वो डेथ उसकी नहीं होगी, वो डेड नहीं होगी वो सेल। ये होता है आपका प्लाज्मोलिसिस एंड डीप्लाज्मोलिसिस। जैसे आप यहाँ पर देखो ये प्लाज्मोलिसिस हो रहा है, तो अगर आप इसको हाइपोटोनिक सोल्यूशन में डाले हो तो क्या हो रहा है, सेल का प्रोटोप्लाज्म कंटिन्यूसली श्रिंक हो रहा है, वो सेल प्लाज्मोलाइज्ड हो गई, ठीक है। ये होता है प्लाज्मोलिसिस। अब आते हैं नेक्स्ट एक टर्म में और, इम्बिबिशन। इम्बिबिशन क्या होता है? इम्बिबिशन का मतलब होता है सरफेस अट्रैक्शन। मतलब जैसे मैंने अभी आपको चिक का एग्जाम्पल, चिक पी का एग्जाम्पल दिया, चना, वाइट वाला जो चना होता है उसका मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। उसमें क्या होता है, जब आप उसको पानी में डालते हो तो उसकी जो बाहर की लेयर होती है वो क्या होती है, वो निकल जाती है। मतलब क्या होता है, जो सब जो, किसी भी सेल को अगर आप वाटर में डाल रहे हो तो वो वाटर को एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करेगी। जब वो वाटर को एब्जॉर्ब करेगी तो सबसे पहले उसका क्या होगा, उसका सरफेस जो है, जो उसका आउटर लेयर है, वो पानी को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। तो जब सिर्फ सरफेस अट्रैक्शन होता है हम उसको इम्बिबिशन बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपको और अगर मैं बोलूँ कि आपका जो, अम, वुड होती है, लकड़ी, बारिश के समय में जो लकड़ी होती है वो फूल जाती है। क्यों फूल जाती है? क्योंकि वो पानी सोख लेती है, उसमें सरफेस अट्रैक्शन, उसमें इम्बिबिशन हो जाता है, तो उसको हम इम्बिबिशन बोलते हैं, ठीक है। So absorption of water by the solid particles of an adsorbent causing it to enormously increase in volume without forming a solution is called imbibition. मतलब वहां पर क्या हो रहा है, एड्जॉर्प्शन हो रहा है, सरफेस एड्जॉर्प्शन हो रहा है, ठीक है, और वो जो एड्जॉर्बेंट है वो पानी को एब्जॉर्ब कर रहा है, लेकिन उसका वॉल्यूम जो है वो बढ़ रहा है, लेकिन वहाँ पर सॉल्यूशन इकट्ठा नहीं हो रहा है, वहाँ पर सॉल्यूशन बढ़ नहीं रहा है, ठीक है। वॉल्यूम उस चीज़ का बढ़ेगा लेकिन विदाउट फॉर्मिंग अ सोल्यूशन, इसको बोलते हो आप इम्बिबिशन। तो ये क्या करेगा, it plays an important role in absorption of water by young cells. अगर यंग सेल्स जितना ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करेगी, इम्बिबिशन करेगी, तो वो ग्रो होती है, है ना, उसमें ग्रोथ होगी। Absorption of water by germinating seeds, जो जर्मिनेटिंग सीड होती है वो पानी एब्जॉर्ब करती है थ्रू माइक्रोपाइल। तो जैसे आप यहाँ पर देखो, ये जो सीड है अगर ये थोड़ा सा पानी को एब्जॉर्ब करना चालू करेगी, सॉल्यूशन वहाँ पर नहीं बन रहा है लेकिन उसका वॉल्यूम बढ़ता जाएगा। वॉल्यूम बढ़ रहा है मतलब वहाँ पर जो न्यूट्रिएंट्स है वो गए हैं तो उसकी ग्रोथ भी हो रही है साथ ही साथ। तो आप देखो यहाँ पे zero hour, three hour, six hour, nine hour, twelve hour, fifteen hour और एटीन आवर्स, कैसे एक, एक सीक्वेंस में इसका जो साइज है वो बढ़ रहा है, इसको बोलते हैं इम्बिबिशन होना। Breaking of the seed coat in germinating seeds is due to greater imbibition, imbibitional swelling of the seed kernel, starch and protein, मतलब जो उसका आउटर जो लेयर होता है, as compare to seed coverings cellulose. तो ब्रेक क्यों होगी जो सीड कोट है उसका जर्मिनेशन के टाइम पे, जब वहाँ पर से हाइपोकोटाइल और एपिकोटाइल जब रिलीज होगा, जब ग्रो होगा, उस समय में इसकी सीड कोट ब्रेक होगा और फिर वहाँ से क्या होता है आपका इम्बिबिशन हुआ है, इसीलिए जो स्टार्च और जो प्रोटीन वाली जो लेयर थी जिसको हम लोग सीड कर्नल बोल रहे हैं, वहाँ पर स्वेलिंग हुई है ना, और वो थोड़ा सा ब्रेक होता है, स्वेलिंग होती है तो ब्रेक होता है, वहाँ से फिर एपिकोटाइल हाइपोकोटाइल निकलता है। तो ये सब क्यों हो रहा है, इम्बिबिशन के कारण हो रहा है। और ये चीज़ आपकी सरफेस उसकी सीड की कवरिंग्स टेस्टा टेगमेन नहीं करेगी, वो सिर्फ एक वो वाला एंड करता है, ठीक। तो ये इम्बिबिशन होता है, ठीक है। तो यहाँ तक अभी तक हम लोग क्या-क्या देख चुके हैं, आपका मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में हमने इम्बिबिशन, आपने डिफ्यूजन देखा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन जो आपके दोनों पैसिव ट्रांसपोर्ट के अंदर आते हैं। फिर आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट हमने देखा जिसमें हमको एनर्जी की नीड होती है। उसके बाद हमने क्या देखा अभी, आपका types of solution, isotonic, hypotonic, hypertonic, plasmolysis, imbibition. अब आगे बढ़ रहे हैं हम लोग वाटर पोटेंशियल में। वाटर पोटेंशियल एक और आपके लिए नया टर्म है, ये सब शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट के अंदर ही एक तरीके से था, है ना। तो वाटर पोटेंशियल क्या होता है? वाटर का पोटेंशियल मतलब ये होता है कि जब ऑस्मोसिस होगा या जब ट्रांसपोर्ट होगा वाटर मॉलिक्यूल्स का from one direction to another, या जहाँ पर भी, अ, अ, कहीं से भी हो, जैसे आप इस पे देखोगे तो, अ, थ्रू आपका सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, तो वाटर किस डायरेक्शन में मूव करता है। हमने ये बताया कि हायर से लोअर कंसंट्रेशन की ओर वो मूव करेगा, ठीक है। मतलब अगर वो हायर कंसंट्रेशन से मूव कर रहा है, इसका मतलब वहाँ पर उन वाटर मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी होती है, आप काइनेटिक एनर्जी जानते हो, काइनेटिक एनर्जी कब लगती है, जब मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट होता है। कोई भी मॉलिक्यूल जब मूवमेंट करेगा तो काइनेटिक एनर्जी लगती है, है ना। तो वो जो एनर्जी होगी वो कहाँ पर ज़्यादा होगी, ऑब्वियसली उस साइड पे जहाँ पर कम सॉल्यूट है, जहाँ पर उसको रोकने वाला कम है, इसका मतलब जहाँ पर ज़्यादा कंसंट्रेशन है पानी का, तो वहाँ पर, अ, वाटर पोटेंशियल कैसा होगा, ज़्यादा होगा। तो अगर हम ये बोलें कि ऑस्मोसिस अगर हो रहा है या वाटर का ट्रांसपोर्ट हो रहा होता है तो वो हायर टू लोअर हो रहा है, ये तो हमको पता है हायर टू लोअर कंसंट्रेशन हो रहा है। लेकिन अगर मैं वाटर पोटेंशियल के टर्म्स में बोलूँ तो मैं क्या बताऊंगी, हायर वाटर पोटेंशियल वाले एरिया से लोअर वाटर पोटेंशियल वाले एरिया में वाटर का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, मतलब जहाँ पर पानी की काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है वहाँ से वो अपनी इस तरफ जा रहा है, दूसरी तरफ जहाँ लो काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है। तो जैसे आप इस पे देखो, यहाँ पर आपके पास सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है कि आपकी यूट्यूब है, ठीक है। इस पे आपके पास इस साइड पे सपोज करो ये ए साइड है और ये वाला आपका बी साइड है। ए साइड में आपके पास प्योर सॉल्वेंट है, ठीक है, मतलब आपके पास प्योर वाटर है, यहाँ पर आपके पास कोई भी सॉल्यूट नहीं है। और इस साइड पे क्या है, सॉल्यूट है, सॉल्वेंट तो है ही लेकिन सॉल्यूट भी है। तो अगर हम ये बोलेंगे कि ऑस्मोसिस किस डायरेक्शन में होगा, वाटर किस डायरेक्शन से कहाँ से मूव करेगा, ऑब्वियसली हमको पता है वाटर ए से बी मूव करेगा, ठीक है, वो तो नॉर्मल ऑस्मोसिस में हुआ। लेकिन अगर मैं वाटर पोटेंशियल के टर्म्स में बोलूँ तो, तो मैं यही बताऊंगी कि यहाँ से ए से बी में ही मूव करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाटर पोटेंशियल ज़्यादा है, वाटर का पोटेंशियल, वाटर की काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर ज़्यादा है, तो इस डायरेक्शन से वो इधर मूव करेगा। बी से ए क्यों नहीं आ सकता? इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ पर सॉल्यूट है, और जब सॉल्यूट होंगे तो वो वाटर को इधर मूव करने के लिए रोकेंगे, वो बीच में उसकी रुकावट बनेंगे। तो जहाँ पर कोई रुकावट नहीं वहाँ से इजीली ट्रांसपोर्ट होगा, है ना। तो ये होता है आपका वाटर पोटेंशियल, ठीक है। सो देखते हैं, water molecules possess kinetic energy, ठीक। The greater the concentration of water in a system, the greater is its kinetic energy और वाटर पोटेंशियल। तो जितना वाटर पोटेंशियल, जितना कंसंट्रेशन होगा आपका पानी का एक सिस्टम में, उतनी ज़्यादा उसकी काइनेटिक एनर्जी भी होगी। Pure water will have the greatest water potential. जैसे अभी हमने यहाँ पर इस यूट्यूब में देखा है ना कि वाटर पोटेंशियल, प्योर वाटर जहाँ पर है, प्योर सॉल्वेंट है, यहाँ पर वाटर पोटेंशियल ज़्यादा होगा और यहाँ पर कम होगा क्योंकि वहाँ सॉल्यूट ज़्यादा है। It is represented by letter psi, हम इसको साई से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, और psi W, and is expressed in pressure unit such as pascals. इसकी यूनिट होती है पास्कल। सो वन पास्कल आपको पता है one newton, one, uh, one newton पर मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। सो ये जो आपका साई है, या मैं ये बोलूँ कि ये जो साई डब्ल्यू होगा यहाँ पर ज़्यादा होगा, और यहाँ पर अगर मैं बताऊँ साई डब्ल्यू कैसा होगा, कम होगा। तो इसलिए वाटर पोटेंशियल यहाँ पर ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, और वाटर का मूवमेंट हो रहा है from A to B, high water potential वाले एरिया से लो वाटर पोटेंशियल वाले एरिया में। इसको हम कैलकुलेट करते हैं एक तरीके से। तो वाटर पोटेंशियल को हम कैलकुलेट करते हैं solute potential plus pressure, uh, potential के टर्म्स में, प्रेशर पोटेंशियल, ठीक है। वाटर पोटेंशियल को हम रिप्रेजेंट करते हैं साई डब्ल्यू से, सॉल्यूट पोटेंशियल को हम रिप्रेजेंट करते हैं साई एस से ये, और प्रेशर पोटेंशियल को हम रिप्रेजेंट करते हैं साई पी से, ठीक है, ये होता है। अब एक चीज़ आपको और बताती हूँ, देखो यहाँ पर जैसे वाटर पोटेंशियल यहाँ पर है, ये वाटर मॉलिक्यूल्स हैं और आपका ये ग्लूकोज भी है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर सॉल्यूट भी है और आपका बीच में जो है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है। तो अगर मैं ये बोलूँ कि फिर से वाटर का मूवमेंट कहाँ से कहाँ होगा, तो इधर से इधर ही होगा, from higher water potential to lower water potential, ठीक है। तो इसको आप कैसे देखोगे, अगर मैं ये बोलूँ कि सॉल्यूट पोटेंशियल किधर का ज़्यादा है, सॉल्यूट पोटेंशियल मतलब सॉल्यूट किधर ज़्यादा है, ऑब्वियसली सॉल्यूट इधर ज़्यादा है, मतलब यहाँ पर साई एस जो होगा वो ज़्यादा होगा और यहाँ पर साई एस जो होगा वो कम होगा, है ना। प्रेशर पोटेंशियल किधर ज़्यादा होगा, तो जहाँ पर आपका प्रेशर ज़्यादा लग रहा है, मतलब एक तरीके से ऑस्मोटिक प्रेशर, आप, आप अच्छा एक बात और ही बता रही हूँ कि जो प्रेशर पोटेंशियल होता है, आप इसको टर्गर प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर के टर्म्स में आप इसको, अ, अ, एक तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, है ना। तो प्रेशर पोटेंशियल मतलब कहाँ कहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होगा, जहाँ पर ज़्यादा पानी है वहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होगा, मतलब साई पी की अगर बात करूँ तो इधर ज़्यादा होगा और साई पी इधर कम होगा, ठीक है। सो ऐसे आप कैलकुलेट करते हो साई एस को। हमको इसकी न्यूमेरिकल्स नहीं देखनी है, बस आपको ये ध्यान रखना है। सॉल्यूट पोटेंशियल क्या होता है थोड़ा इसको और डिटेल में देखते हैं। If some solute is dissolved in pure solvent, the solution has fewer free water molecules and the concentration of water decreases, reducing its water potential. ये तो होगा ही। अगर मैं प्योर सॉल्वेंट में थोड़े से सॉल्यूट्स को डाल दूं, जैसे इधर देखो यहाँ पर आपका प्योर वाटर है, तो यहाँ पर वाटर का मूवमेंट, यहाँ पर वाटर का पोटेंशियल ज़्यादा ही होगा। अगर मैं इसमें थोड़े से भी सॉल्यूट्स को डाल दूं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उस वाटर के मूवमेंट में थोड़ी सी, मतलब जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो थोड़ी कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उनको रोकने वाले सॉल्यूट्स आ जाएंगे, है ना। और इसीलिए फिर हमको क्या बोलना पड़ेगा कि यहाँ पर वाटर पोटेंशियल कैसा हो गया, कम हो गया। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो सॉल्यूट ही सॉल्यूट ज़्यादा भरा हुआ है सॉल्वेंट से भी, तो यहाँ पर का तो वाटर पोटेंशियल वैसे भी कम है। तो सॉल्यूट पोटेंशियल कहाँ पर होता है? सॉल्यूट पोटेंशियल वहाँ होता है कि जहाँ पर सॉल्यूट ज़्यादा होता है। Hence all solutions have a lower water potential than a pure solvent. तो अगर मैं प्योर सॉल्वेंट की बात करूँ, प्योर वाटर की अगर मैं बात करूँ, तो वहाँ पर वाटर पोटेंशियल हमेशा ज़्यादा होता है और सॉल्यूट पोटेंशियल ज़ीरो होगा वहाँ पर। Have a lower water potential than pure water. अगर मैं सॉल्यूशंस को कंपेयर कर दूं तो क्या हो जाएगा, वहाँ पर वाटर पोटेंशियल कम और सॉल्यूट पोटेंशियल ज़्यादा। ये कंसेप्ट होता है सॉल्यूट पोटेंशियल का। Solute potential is magnitude of decrease in water, ठीक है। Solute potential is due to dissolution of a solute particles in the solution. जब आपने प्योर सॉल्वेंट में भी अगर आपने सॉल्यूट्स को मिला दिया तो फिर आपका क्या हो जाएगा, जैसे यहाँ पर देखो ये सॉल्यूट्स हैं तीन चार कुछ और यहाँ पर सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स ज़्यादा हैं, फिर भी मूवमेंट तो यहीं से यहीं होगा वाटर का। लेकिन अगर मैं बोलूँ, अब मेरे को दोनों जगह में अगर कंपेयर करूँ मैं, है ना, तो मैं ये भी बोल सकती हूँ कि यहाँ पर मेरे पास सॉल्यूट पोटेंशियल कम है, यहाँ पर मेरे पास सॉल्यूट, सॉल्यूट पोटेंशियल ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सॉल्यूट ज़्यादा है और यहाँ पर सॉल्यूट कम है, इसीलिए बस।
So it is represented by psi S. Psi S is always negative. ये आपको ध्यान रखना है कि इसको हम हमेशा नेगेटिव लेके चलते हैं। More the solute molecules the lower is the psi S. जितना सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स होगा तो उतना क्या होगा, साई एस। ऐसा आप क्यों बता रहे हो? क्योंकि हम इसको हमेशा नेगेटिव ऑपोजिट डायरेक्शन में लेके चलते हैं। तो जितना ज़्यादा सॉल्यूट, मतलब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, अब इसका साई एस कैसा हो जाएगा, अगर मैं नेगेटिव बोलूँ कम, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ज़्यादा। क्यों? क्योंकि आप उसको ऑपोजिट एक, अ, नेट, अ, जब आप निकालते हो, कैलकुलेट करते हो, तो आप उसको नेगेटिव साइन ले रहे हो, ठीक है। और यहाँ पर जो आपका सॉल्यूट मॉलिक्यूल है वो ज़्यादा है, तो अकॉर्डिंग टू कंसेप्ट आप क्या जाओगे कि जहाँ पर ज़्यादा सॉल्यूट मॉलिक्यूल है वहाँ पर सॉल्यूट पोटेंशियल कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। हम इसको कंपेयर करते हैं वाटर पोटेंशियल के साथ, है ना, ये होता है pressure potential. Pressure can build up in a cell due to osmotic entry और exit of water from it. जैसे मैंने आपको बोला कि टर्गर प्रेशर जो होता है, normal pressure. Pressure potential is denoted by psi P. It can be negative or positive. A positive pressure potential develops in a plant cell due to entry of water into it. जब एंडोऑस्मोसिस होगा, जब वाटर जाएगा सेल के अंदर, तब उस समय में क्या हो जाएगा, पॉजिटिव प्रेशर होगा। और जब positive pressure, uh, potential, hydrostatic pressure is always, uh, is also called turgor pressure. तो जैसे मैंने आपको यही बोला कि जो आपका पॉजिटिव प्रेशर होगा, जब सेल के अंदर पानी जाएगा, एंडोऑस्मोसिस होगा, टर्गर प्रेशर बढ़ता जाएगा, टर्गर प्रेशर बढ़ेगा मतलब वो आपका प्रेशर पोटेंशियल बढ़ रहा है, आप उसको पॉजिटिव लोगे। और जब एक्सोऑस्मोसिस हो रहा है, सेल के बाहर पानी जा रहा है, तो आप उसको क्या लोगे, नेगेटिव ले लोगे। ये होता है आपका प्रेशर पोटेंशियल, ठीक है। A negative pressure potential or tension in a plant cell is due to loss of water in xylem, which in turn is due to transpiration. तो वाटर जब लॉस होगा किसी भी तरीके से हो जाए, जैसे यहाँ पर हमने एक फैक्टर लिखा है ट्रांसपीरेशन, तो अगर वाटर का लॉस हो रहा है मतलब प्रेशर पोटेंशियल आपका नेगेटिव हो जाएगा। This negative potential is very important in transport of xylem sap over long distances in plants. तो ये, अ, डिपेंड करेगा क्योंकि, अ, जब जाइलम, जब सैप, सेल सैप से जब पानी ऊपर जाएगा against the concentration gradient, against gravity, जब वो जाते हैं, अ, ऊपर की तरफ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट, तो वहाँ पर हमको क्या करना होता है, नेगेटिव प्रेशर ही लगता है, नेगेटिव प्रेशर पोटेंशियल ही लगता है, क्योंकि ट्रांसपीरेशन कंटिन्यू होता है तो इधर पानी की मांग बढ़ती जाती है, है ना, फिर वहाँ से पानी को हमको ज़्यादा देना पड़ता है। तो ये देखो, ये आपका सॉइल पार्टिकल है, रूट्स ने, रूट, रूट हेयर जो है वो सॉइल से पानी को एब्जॉर्ब किया, पानी इस डायरेक्शन में आगे बढ़ रहा है, सेल्स इनसाइड रूट, ये आपकी पूरी रूट की सेल्स हैं, आप पढ़े हो पूरा कॉर्टेक्स सेल्स वगैरह जो होती हैं। और फिर यहाँ से वाटर पास होगा up the stem in the xylem, तो जाइलम वेसल में जब ऊपर की तरफ जाएगा तो वहाँ पर नेगेटिव प्रेशर लग-, लगता है, नेगेटिव हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर लगता है, क्योंकि against the gravity, against the water, अ, एक जो वाटर का कंसंट्रेशन, जो वाटर का डायरेक्शन है, उससे भी आप अगेंस्ट जा रहे होते हो, तो नेगेटिव हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर वहाँ पर लगता है, ठीक है। सो ये होता है आपका प्रेशर पोटेंशियल। अब फैक्टर्स क्या क्या अफेक्ट करेंगे वाटर पोटेंशियल को?
तो water potential psi W of a cell is affected by both, किससे? साई एस और साई पी। साई एस आपका सॉल्यूट पोटेंशियल और साई पी आपका pressure potential. The relationship between them is as follows. Water potential हमने अभी देखा, solute potential plus pressure potential होगा, ये इक्वेशन अभी हम लोग पढ़ के आए। लेकिन अब आपको क्या लेना है एक चीज़, ये आपका हमेशा नेगेटिव होगा, इट इज़ ऑलवेज नेगेटिव, और ये आपका प्लस या माइनस दोनों हो सकता है, मतलब पॉजिटिव या नेगेटिव दोनों हो सकता है साई पी, ठीक है। सो ये होता है आपका वाटर पोटेंशियल, ठीक। अब आते हैं एक और टर्म में, ऑस्मोटिक प्रेशर में। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है? Pressure required to prevent osmosis of water, मतलब ये कि कोई अगर ऐसा प्रेशर हम अप्लाई करें, जैसे आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर वाटर सॉल्वेंट ज़्यादा है और यहाँ पर, अ, यहाँ पर सॉल्यूट आपका बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर सॉल्वेंट भी है और सॉल्यूट भी है, दोनों है आपका, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर ये बोलूँ कि ऑस्मोसिस किस डायरेक्शन से होगा, तो ए से बी से ऑस्मोसिस हो जाएगा, मतलब इस टाइम अगर फिर से वही मैं ए और बी को ले लेती हूँ तो ऑस्मोसिस मैं बताऊंगी कि यहाँ से वहाँ होगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि यहाँ पर पानी ज़्यादा है और वहाँ पर पानी कम है। अब अगर मैं बोलूँ ऑस्मोटिक प्रेशर किधर ज़्यादा है, मतलब वो प्रेशर जो ऑस्मोसिस होने से रोके, जो ऑस्मोसिस को प्रिवेंट करे, उसको बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। सो अब pressure required to prevent osmosis of water, मतलब कौन रोकेगा पानी को जाने से? सॉल्यूट रोकेगा। तो अगर मैं बोलूँ ऑस्मोटिक प्रेशर ओपी किस तरफ ज़्यादा होगा, इधर या इधर? जिधर रो-, रोकने वाले हैं तो रोकने वाले किधर है, सॉल्यूट हैं, तो ये इस तरफ ज़्यादा होगा और इस तरफ कम होगा। तो फिर अब हम क्या बताते हैं, अगर मैं ओपी के टर्म्स में, ऑस्मोटिक प्रेशर के टर्म्स में मैं ये बोलूँ कि वाटर का मूवमेंट किधर होगा, तो वाटर का मूवमेंट होगा from lower osmotic pressure area to higher osmotic pressure area. ये होगा वाटर का मॉलिक्यूल, अ, वाटर का movement. So more the solute concentration, greater will be the pressure required to prevent water from diffusing it. वही सेम चीज होगी। Numerically osmotic pressure is equivalent to the osmotic potential, मतलब जो आपका साई एस था, but the sign is opposite. यहाँ पर आपको साइन प्लस का ही लेना है, वहाँ पे वो नेगेटिव होता है। Osmotic pressure is the positive pressure while osmotic potential is negative. ये आपको ध्यान रखना है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर पॉजिटिव होता है और ऑस्मोटिक पोटेंशियल इज नेगेटिव। तो ये पूरा मूवमेंट होता है वाटर मॉलिक्यूल्स का, ठीक है। सो, आज की क्लास में हम लोगों ने बहुत सारे प्रेशर्स और आपका एक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, एक, एक शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में जो भी चीज़ें होती है, facilitated, simple diffusion, active transport, ये जो टर्म्स हैं आपकी osmotic pressure, water potential, solute potential, pressure potential, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आप सब में यही ध्यान रखो, आपसे पूछेगा अगर कि सेल कहाँ पर प्लाज्मोलाइज्ड हो रही है, सेल कहाँ पर फ्लैसिड हो रही है, या वाटर का जो मूवमेंट है वो कौन से डायरेक्शन से कौन से डायरेक्शन में होगा, कि लो वाटर पोटेंशियल से या हायर वाटर पोटेंशियल से, तो जितनी भी टर्म्स मैंने आपको क्लियर की है वो आप ध्यान रखोगे, उसमें आपसे ऐसे ही क्वेश्चंस पूछेगा नीट में, ठीक है। सो अब हम आगे नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और आपका लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट और फ्लोएम ट्रांसपोर्ट कंटिन्यू करेंगे। Till then a very happy learning and all the very best for studies. Thank you.